गुड मॉर्निंग स्टूडेंट हम एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर टू करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट मैं आपको फ़र्स्ट वीडियो में ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुकी हूँ। ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है show that any positive odd integer is the form six q plus one six q plus three और six q plus five where q is some integer यहाँ पे क्वेश्चन में आपको बताना है कि ये जो है ना, ये नंबर्स जो गिवन है आपको कि कोई भी अगर आप पॉजिटिव ओड इंटीजर लेते हो तो वो इसी फॉर्म में ही आएगा, ठीक है? तो आपको क्या करना है, ये बात प्रूव करनी है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमें मान के चलना पड़ेगा लेट सॉल्यूशन करते हैं इसका let a be any positive integer positive integers and b is equal to six. क्यों? बी हमने सिक्स क्यों लिया भाई? क्योंकि ये वैल्यू क्या होती है? देखो यहाँ पे वैल्यू क्या गिवन है? Six q plus one, six q plus three, six q plus five. तो ये वैल्यू किसकी होती है? फॉर्मूला क्या होता है हमारा? यही तो होता है। A is equal to b q plus r where r is equal to क्या होता है? Less than equal to greater than zero और इक्वल टू ज़ीरो और लेस देन बी। कंडीशन यही होती है। तो यहाँ पे बी की वैल्यू क्या होती है? डिविजर ही तो गिवन है आपको ये। तो डिविजर इट मीन्स क्या हो जाएगा हमारा सिक्स। तो यहाँ पे इससे हम क्या निकाल सकते हैं? पॉसिबल वैल्यू ऑफ़ रिमाइंडर निकाल सकते हैं कि रिमाइंडर की हमारी वैल्यू क्या क्या हो सकती है। तो यहाँ पे लिखेंगे, क्योंकि कंडीशन ये फुलफिल होना चाहिए। हमने मान लिया कि जो ए है वो हमारा कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है, और बी की वैल्यू तो सिक्स उन्होंने अपने आप ही दी हुई है। तो यहाँ पे क्या कहेंगे, so the possible value value of remainder remainder will be, क्योंकि ये सिक्स है तो रिमाइंडर की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे कंडीशन क्या है, less than b, it means क्या क्या हो सकती है, लेकिन जीरो के इक्वल भी हो सकती है। कंडीशन क्या है, जो रिमाइंडर है वो आपका इक्वल टू या ग्रेटर देन ज़ीरो हो सकता है बट लेस देन बी हो सकता है। तो यहाँ बी सिक्स है, इट मीन्स, और जीरो के इक्वल हो सकता है, तो क्या वैल्यू हो सकती है, zero, one, two, three, four and five. Six तो होगा नहीं क्योंकि क्या कहा गया है यहाँ पे लेस देन बी, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। अगर मैं लेती हूँ रिमाइंडर की वैल्यू ज़ीरो, When r is equal to zero, तो इस वैल्यू में पुट करेंगे तो क्या आ जाएगी हमारी value, a is equal to six, b की वैल्यू क्या है सिक्स, क्यू प्लस आर क्या हो जाएगा जीरो, इट मीन्स क्या हो सकती है वैल्यू सिक्स क्यू, क्योंकि ऐड करेंगे तो यही वैल्यू रह जाएगी। When r is equal to क्या हो वन, तो वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी a is equal to six q plus one. When r is equal to two, तो वैल्यू क्या होगी, सिर्फ फॉर्मूले में पुट करते जाना है आपको, a is equal to six q plus two. When r is equal to three, then the value will be a is equal to six q plus three. When r is equal to four, then the value will a is equal to six q plus four. When r is equal to five, then the value will be a is equal to six q plus five and the last one is नहीं फाइव तक था, क्योंकि फाइव तक वैल्यू थी, जीरो टू फाइव तक था ना, तो आगे नहीं जाएंगे। अब यहाँ पे देखो, जब आपका रिमाइंडर ओड नंबर था तो आपकी वैल्यू क्या आ रही थी, ओड। ये क्या है इवन, यहाँ पे क्या आपका again odd, even, odd. It means क्या हो रहा है, जब भी आपके रिमाइंडर की वैल्यू ओड नंबर में है तो आपकी जो, अ, एल्गोरिदम मेथड से जो भी वैल्यू आ रही है, जो पूछा था उन्होंने आपसे कि कोई भी पॉजिटिव ओड इंटीजर इस फॉर्म में होगा, तो आपका क्या है, जब रिमाइंडर आपका ओड नंबर होगा तो आपकी वैल्यू भी किस फॉर्म में आएगी, six q plus one, six q plus three and six q plus five. क्योंकि आपने देखा अगर रिमाइंडर आपका इवन है तो आपका रिजल्ट इवन आ रहा है, जब भी आपका रिमाइंडर, अ, ओड नंबर में है तो ओड आ रहा है, ठीक है। तो जैसा आपका रिमाइंडर होगा वैसी आपकी वैल्यू आएगी। तो यहाँ पे ये जो बात है ये क्या हो जाएगी, प्रूव्ड हो जाएगी। तो लिखेंगे so any positive odd integer integers is in the form of six q plus one, six q plus three and six q plus five. तो देखिए यहाँ पे क्यू की वैल्यू क्या है आपकी, कोई भी इंटीजर है, आप कोई भी इंटीजर यहाँ पुट करके देख सकते हो। अगर मैं क्यू की वैल्यू वन रखती हूँ, मैंने यहाँ पे वन रख लिया तो सिक्स वन जा six plus five eleven answer आएगा, ओड ही आएगा। अगर यहाँ पे भी मैं वन पुट करके देखती हूँ तो सिक्स वन जा six plus four even. It means जो आपका यहाँ पे क्यू कोई भी इंटीजर यहाँ पे पुट करते हो और रिमाइंडर अगर आपका इवन नंबर है तो आपका रिजल्ट इवन ही होगा। ठीक है, यही बात आपको प्रूव करनी थी और यही बात आपने इसमें प्रूव कर दी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड गिवन है आपको, an army contingent of six hundred sixteen member is to march behind an army band of thirty two member. In a parade the two groups are to march in the same order. What is the maximum number of columns in which they can march? आपको यहाँ पे क्या बताना है, मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम्स। आपको बताना है कि नंबर ऑफ कॉलम्स कितने होंगे जहाँ पे जो ये total number of, uh, army person given है ना, जो कि एक जो बैंड बन रहा है वो कितने का बन रहा है, थर्टी टू मेंबर का। तो आपको नंबर ऑफ कॉलम बताने हैं कि कितने नंबर ऑफ कॉलम उनको बनाने पड़ेंगे जो ये सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन पीपल है इनको अरेंज करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। जब भी आपसे मैक्सिमम या लार्जेस्ट नंबर की बात की जाती है तो हमेशा हमें क्या फाइंड आउट करना होता है, हमें फाइंड आउट करना होता है एच सी एफ। और जबकि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एल्गोरिदम की, तो आपको एल्गोरिदम मेथड ही यूज़ करना है। ठीक है, एच सी एफ तो आप स्टेप डिवीज़न से या किसी भी वे में निकाल सकते हो, बट यहाँ पे आपको क्या यूज़ करना है, एल्गोरिदम मेथड ही यूज़ करना है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे गिवन क्या आपको, आपको एच सी एफ फाइंड करना है, H C F of six hundred sixteen and thirty two. ठीक है, तो यहाँ पे ग्रेटेस्ट वैल्यू क्या है, सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन, ये किसकी वैल्यू हो जाएगी, ए की। ये क्या हो जाएगा आपका डिविजर मीन्स बी। तो वैल्यू कंडीशन क्या होती है, कोई भी टू पॉजिटिव इंटीजर होनी चाहिए और वैल्यू हमारी क्या होनी चाहिए, A is equal to B Q plus R where R greater than equal to zero and less than B, जो कि आपका डिविजर होता है। ठीक है, तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। ये क्या आपका six hundred sixteen is equal to thirty two. तो यहाँ बाई स्टेप कर लेते हैं। अब थर्टी टू को मैं कितने टाइम करूँ, अगर मैं थर्टी टू का टेबल टू टाइम्स करती हूँ तो सिक्सटी फोर आएगा, जो कि इससे सिक्सटी वन से ज़्यादा हो जाएगा, तो मुझे किस पे ले जाना पड़ेगा, वन जा पे। तो कितना आ जाएगा thirty two means eleven minus two कितना हो जाएगा nine, five minus three two. यहाँ से मैं कैरी डाउन करूँगी सिक्स को, तो थर्टी टू को कितने टाइम्स करूँ कि मेरे पास वैल्यू क्या आ जाए? टू हंड्रेड नाइन्टी सिक्स हमारे पास वैल्यू हो जाए। तो कितने पे करना पड़ेगा? नाइन जा पे, क्योंकि आप थ्री को अगर करते हो तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, इट मीन्स मैं नाइन जा पे कर सकती हूँ। थ्री टेन जा थर्टी तो ज़्यादा हो जाएगा, तो थ्री नाइन जा पे। इसके आप एक डिजिट को लेके ना टू डिजिट का कंपैरिजन कर लिया करो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगी आपकी वैल्यू। अगर मैं नाइन जा से थर्टी टू की नाइन से मल्टीप्लाई करती हूँ तो कितना आता है? टू हंड्रेड एटी एट। तो यहाँ से लेस करेंगे तो सिक्सटीन माइनस एट, एट हो जाएगा आपका। यहाँ पे eight minus eight zero, two minus two zero. तो यहाँ पे वैल्यू फर्स्ट स्टेप क्या होगा, पहले फर्स्ट स्टेप को कंप्लीट करते हैं। थर्टी टू की मल्टीप्लाई किससे करी हमने? नाइन्टी से, तो आपका रिमाइंडर कितना आया? एट। फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हुआ। अब देखो यहाँ पे जो वैल्यू है ये इससे कम है, तो यहाँ पे आप स्टेप डिवीज़न यूज़ करोगे। थर्टी टू एट फोर जा thirty two, it means second step में क्या आ जाएगा आपका? Thirty two is equal to eight into four plus zero. तो यहाँ पे एच सी एफ क्या हो जाएगा? मैंने बताया था जहाँ पे आपका रिमाइंडर जीरो हो जाता है और उस लाइन में जो आपकी डिवीज़र की वैल्यू होती है, उस इक्वेशन के अंदर जो डिवीज़र की वैल्यू होती है वही क्या होता है आपका एच सी एफ। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम? So the H C F of, of six hundred sixteen and thirty two is eight. तो ये जो क्वेश्चन थे अप टू क्वेश्चन नंबर थ्री तक आपको समझ में आए होंगे। जो क्वेश्चन नेक्स्ट होंगे like four five six number of जितने भी क्वेश्चन होंगे वो मैं नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करूँगी, ठीक है। Thanks for watching.